वर्कर योंकर दिता आणि तुम्ही सब्ली उपस्तिस रावले ताचा बंदल तुम्चे खुब खुब धन्यवाद मन्टा आई जम्चा बरबर असा आँचे नेशनल जेनल सेक्रेडरी आणि दून फावट लोग सबा सांसल अशिले अभिशेक बैनर जी तुम्हा टागि अधिल्न सोता अपले अनुप्या शरता मॉन आई त almची अमियाढब्स कांफरेंस आई योग जोल्या तुम्हें टयbox करता कि हूं का अयूण उपसनी जाल के अधी ऐगाडरा देश्या थैं कर दोबेंगू अज्स झार्टी नहीं चार्ट आपकर है केट। बिक अभूंतीज प्रहूं कि प्रथिवा जायश बांट चार्टीवान। तो तो बनाणी पुंट पीन तो धूर्ट थिर्ट से कंटेग सिर्ट एफ इंट, अगर आपको कुछ पूछना है तो आप पूछिये अगर आपको कुछ पूछना है तो जैश भाई आपको कुछ सवाल अगर पूछना है तो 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 आपको कुछ सवाल में टूगा अच्छाब गाराणी पेस्ट और मिस्वाम्ता बानरजी प्रेंट कर गालाम करेंगा आपिक बहुत है कि तर्फा प्री गश्डर से यह करना है जए को देडिए नहीं दोगा है कि बढू और फिर फिर फ्री दोवा फ्रीज्ड ब गॉत ट्रुछंब विस पूरम and not treating them as their immediate priorities will be ousted, and Trinomo is going to fight the battle on the ground. उसके बाद से आज तक ये तीन महने का जो हम लोग का जरूनी है, आपने देखा हम लोग जीत जान लगाके ये लड़ाई दर रहेंगे. और ये तीन महने में हम लोग लिटरली जीरो से शुरू करके आज एक मुकाम तक पहुंचेंगे. दो बार हमारे अध्यक्षा और दीदी गवाई, लोगों से बादशीर करें, मीटिंग हुए पॉलिटिकल कारवाई में, उन्होंने जाके अपना विशे बक्तव्य रखा और जिस तरीके से जिस प्यार जिस अपनापन के साथ, उनको गुआ के हर एक मा, भाई, बहन, हर एक गोइंकार जिस तरीके से स्वागत किया, स्विकार किया, प्यार दिया, वो दिखाता है के चुनाओ के चुनाओ के जो दिन है, वो भी अनॉंस हो गया है, 14 February को चुनाओ है, and there is no doubt that 14 February is going to be a day of Goenchi Nari Sakal. Goa is ready and ready to bring a change, ready to usher in a new dawn, under the able leadership and guidance of our honourable chairperson Mamta Banerji. Chiromul is the only party which is taking on BJP's might, vigour, BJP's juggernaut and blitz, and taking them head-on. BJP को हडाना कहना एक बात है, और BJP के खिलाफ गरवन में लड़ना, दोनों में जरमीन आसमान की फड़त है. चाहे कोई कुछ भी कहे के हम तयार है, हम BJP को हडाएंगे, हम यह करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन आप अगर जमीन में नहीं लड़ रहे हो, ताकत के साथ वो लड़ाई नहीं लड़ रहे हो, उस बात का कोई महत्वर नहीं होता है. और मैं आपको यह यकीन दिलाना चाहता हूं, कि फर्स लिस्ट ऑफ कैंडिडेट आप लोगों नहीं देखा है, चाहे वो आमादमी पार्टी हो, या कोई भी अलग पार्टी हो, वो अलग-अलग सवाल उठा रहे थे, कि त्विडोंबल इस ट्राइग एंड डिवाइडिंग और स्प्रिटिंग दा एंटी बीजेपी वोट. अगर ऐसी बात है, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि दीदी आच्चेर परसें, मिस ममता बैने जी, मेड़ा क्लाइडियन कॉल और गेवा क्लाइडियन कॉल इंटरेस्ट आप पीपल अफ गोवा, आप एब्री लाइक-माइड पार्टी शुट कम तोगेदर, तो फाइड और आउस्ट बीज़ेगी, एमज़ेपी हम लोका बात में पॉजिटिवली रिस्पॉंड करके दे केम ओन बोर्ट, दे फॉर्म्न स्टिश्ट अन अलाइड्स विट्रिवूंगुल कॉंग्रेस, अगरीं तो फाइड दे इलेक्शन तोगेदर, दूसरे जो पार्टीज है, वो यह कहने में व्यस्त होके हैं कि त्रिवूंगुल तो वोट बाठ रहे हैं, हमारे तरफ से हमारे गोवा के इंचार्ज हो, को इंचार्ज हो, गोवा के यूनिट के प्रेसिडेंट हो, या जितने सैनिक के सब जमीन पे लड़ाई कर रहे हैं, सब ये बात आप लोगों को सपश्टता के साथ बताया हैं, कि किस तरीके से हम लोग चाते थे, कि बीजेपी के खिलाफ हम लोग साथ मिल के लड़े। And the National Vice President of Trinomal Congress also had put the facts in the public domain today in the afternoon, why he spoke to one of the media channels in the country. कि हम लोग चाड़े थे, हम लोग अपनी तरीके से, we worked that extra mile to make sure an alliance was forged, an alliance was stitched, an alliance was made. कि यहां पर ego की कोई बात नहीं है, अगर आपके कोई भी सवाल है, मैं यहां पर 10 घंटा बैटूंगा आपके एक-एक सवाल का जवाब दूँगा, लेकिन जो लोगों को mislead कर रहे हैं, जो लोगों को गलत चीजे बता रहे हैं, छूट बता रहे हैं, उनको भी expose करना आज इस press conference में जरूरी है, कल मैंने देखा, Congress का in charge, Mr. Chitambara, I have highest amount of regards for him, he is a very senior parliamentarian, he has been the former finance minister of the country, but the way he has been misleading the people, just to serve his party's own political interest and to misguide the public at large, is something that should be exposed and brought to public domain, उन्होंने कहा के बाई, Trinambul has never made that offer, Pavan Varma today has put this in public domain, that he being the national vice president of All India Trinambul Congress, went to Mr. Chitambara's house on 24th of December, please note the date, you want the time, I will tell you the time, it was 1.30pm in the afternoon, he has said this, and Mr. Chitambara is an eminent lawyer, if he thinks that we are fudging the figures or we are misleading the public at large, he can sue us, he can slam a defamation notice within 24 hours, then let us go to the court and find it out, who is lying, who is misleading the public at large, he is a lawyer, he is a very senior advocate, let him slam Trinambul Congress with a defamation notice, that Trinambul Congress is misguiding, Trinambul Congress has hold a press conference, and the representation of facts in the press conference are not correct or accurate. Now he is saying that there has been no concrete offer from Trinambul Congress. Pavan Varma has very clearly stated, that he went to Mr. Chitambaram's house at Lodhi Road on 24th of December at 1.30pm and requested him that we should come together keeping our egos aside and make sure we fight it out for the sake of every goans and goinkas. But he failed to rise above his own political and petty interests. This is extremely unfortunate. Now he is saying Trinambul has not made any concrete offer. First you have to agree in principle. There are so many media persons present here. If I will invite you for dinner to my place, first you have to agree and accept that invitation. Then only you will come. Right? Then only I discuss at this time we will go for dinner. Or these are the dishes which will be served for dinner. Whether you are a vegetarian or a non-vegetarian. So all those logistical things eventually will be worked out when you agree on principle. When you don't agree and you think that we are self-sufficient, we as in the Congress, I am saying this to Mr. Chitambaram. When he thinks that the Congress is self-sufficient to defeat the BJP and take on BJP's juggernaut and might, he should be high on moral grounds when the results come out on the 10th of March. If Congress fails to defeat the BJP, Mr. Chitambaram should be the first one to resign. Don't you think he should be high on the moral grounds? He is coming out in open and telling everyone that we are open for an alliance but we are also self-sufficient when it comes to taking on BJP's might, when it comes to defeating the BJP. So if you are so confident and you are so absolutely clear in your mind, in your head that you can defeat the BJP, then if the results turn out to be otherwise and if Congress is not able to defeat the BJP and the results come out on the 10th of March, Mr. Chitambaram should take it on him and come out on open and tell the world that yes, we have failed and I take this on me and I will resign. He should come up high on moral grounds. This is the first thing I would like to say. The Congress is misleading the people at large. The Congress is misleading every go-on. Congress was the single largest party in 2017. They are saying give us one chance. People gave you a chance in 2017. You are a party which had 17 MLA's. 80% of your MLA's defected to BJP. It was whose fault? You fail to keep your flock together. You fail to make sure that the Congress MLA's elected on a hand symbol or a Congress ticket stuck with Congress for the next five years. They kept their own self-interest, their own vested interest above the interest of people. We have to change this. We have to oust these craters out from Goa on the 14th affair. And we have to make sure that come whatever may, let BJP use all its might, all its agencies, all its money, muscle, mafia power. Trinambul will not be cowed down and will budge an inch. If it is any political party in the country who can take on BJP head-on, it is only All India Trinambul Congress. And we have come to Goa because we have seen how the mandate of Goa has been betrayed five years back in 2017. Congress got 17 seats. Mr. Falerio, when he joined and came to Calcutta, he must have told you all that he went to the government to claim stake in the government. He was asked not to give a formal letter to claim stake and form the government by the Congress High Command in Delhi. Now what else do you want? Every vote to Congress is a vote to BJP. I will appeal to every Goa, every going card, हर मा, बहन, भाई, तोस्त, चितने भी लोग है Goa का, मैं सब को हाथ जोड करके विनम्रता के साथ निवेदन करूंगा के आप लोग एक बार इनको वोड देके देख चुके हैं. एक BJP को, Congress को वोड देना मतलब सीदा सीदा BJP को देना. All the Congresses are now running BJP and all the BJP's are now running Congresses. BJP is in alliance with a Congress without going into a formal alliance with the Congress. आप देख रहे हो, क्या हो रहे है? जहां पे कोई निती नहीं है, there are no morals, no values, no beliefs, no ideologies, no principles. Congress is a party of anything but ideology. आप आइडियोलोजी आज देवेंद्र फट्णविश ने प्रेस कॉंफरेंस करके, वो खुले आँख कह रहे है, कि हमने राने पडिवार से दोलोगों को टिकेट दिया. प्रताप सिंह राने इतने सीनियर है, वो सीट कॉंफरेंस की है, पचास सालों से कॉंफरेंस जीत रही है, तो हम उनके पास गए और कहें, कॉंफरेंस की अब जीते ही पाएगी, आप हमारी मदत काव, बीजेपी जीन सकते हैं. बीजेपी इस अब सब्सक्राइब कर दिएगे, बीजेपी इस अब जादा सबूत और क्या हो सकता है, कि बीजेपी का जो इंचार्ज है, गोआ का, वो यह कह रहा है कि हम कॉंग्रेस वाले के पास जा रहे हैं, और हम यह कह रहा है कि कॉंग्रेस तो नीचे जा रही है, आप हमारी मदत करो, हम ही जीते हींगे, और कॉंग्रेस वाले कह रहा है ठीक है भाई साब हम आपकी मदत करेंगे, यह अगर politics की गोवा में स्थिती है तो गोवा का हर एक आदमी को तै करना है कि आने वाला पाक साल क्या ऐसे ही बीते जैसे पिछला पाक साल भीते जहां पर हर एक परिवार के पास युवाशत्ति कार्ट जैसा स्कीम हो हर एक मा के पास बेहन के पास ग्रिया लक्ष्मी काद हो साथ उचा करके फकड के साथ और ये कोई उपहार नहीं दे रहा है त्रिणोमुल त्रिणोमुल इस नोट गिविंग इस अगिफ्ट दिप्राइग दॉफ फर 10, 15, 20 यह त्रिणोमुल कोई एसान नहीं कर रहा है गोव उखनव जात की घीफ इस अलवां हो चाहे वो वा कि युवाशुक्ती काईव और चाहिए वह ग्रियालक्षमी काज यह आपकी हक है यह आपका पैसा है एक-छ मावाह का है और यह पैसा इसमाल होता था यह बइकडोर के रगंग करके बने की इसको बंद करना हैं कि मैं अपील करूंगा गोवा के हर एक मावाई बहन के सामने कि इतना मजबूत सरकार बनाओ कि अगला बार कुछ करने से पहले ये लोग सौबार सोचे कि गोवा की जनता की ताकत क्या है मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ट्रिणोगूल MTP Alliance को हर एक सीट से जिताओ विजय बनाओ और एक MLA तो क्या एक वरकर भी हमारा इधर से उधर नहीं जानेगा ये पॉलिटिक्स हमें खतम करनी है जो लेन देन की पॉलिटिक्स गोवा में शुरू हुई है जहां पर सिंगल लाजस पार्टी एक पार्टी होने के बावजूद भी आदे MLA's डिफेक्टों के दूसरे पार्टी में चला जाता है पैसरे के लिए लालज के लिए जो लोग उनको गोड़ दे की जिताया उनके बारे में नहीं सोचके अपना अपना पड़िवार और आपने आज पास के गिने चुने, जो लोग है उनको उनका बला कैसे हो अपना बला कैसे हो इसमेह प सिकार उनको हो मता बैनेच है तुरूंबC भानाई कांग्रेस में अ क्तरिएं आद्रियान कॉल और युटित हो है as I rightly said three months back before we entered Gowa that we have the fire now belly and we will defeat the BJP और कॉंगरेस जो ये नेरेटिव पूश कर लई है कि त्रिनोमूल इस डिवाइडिंग एंटी बीजेपी गोर्थ आज देविंद्र फटनविस खुद कहा है कि प्रताप सिंग राने के पास मैं गया हूं और बोला हूं कॉंगरेस को मदख मत करो बीजेपी को करो यह मैं नही सब्सक्राइब के लिए इसके लिए यह सब समझने हम लोग के लिए समझना जरूरी है कि कॉंगरेस को एक वूर देना यानि बीजेपी को एक वूर देना हाथ में कमन बसता है उसको उखारना है और गोएंची नभी सकाल को जिताना है दो फुलांचो काल गोएंची नभी सकाल मैं सब को अनुरोद करूंगा कि इस वहम में इस मिस कम्यूनिकेशन का शिकार ना हो जहां पे सब कॉंगरेस के लीडर आके कह रहे है कि चिरूमुल दिरिंट मेर इनी कॉंग्रेट आफर तो उस what more concrete do you need if the vice president is going to your place and asking you to rise above your own political petty interest and stitch and formulate an alliance for the sake of people at large and for the sake of every goance and then you said we didn't have any concrete talks there has to be a limit to hypocrisy it has to be a limit to a poker face they think they can mislead the public at large with their incessant lies but that is not going to happen and I put this on record again if we are lying mr. Chidambaram should slam a defamation notice on Trinambul Congress then we will put out more records in public that who walked that extra mile for the sake of Goaans who took that extra effort who rose above their own self-interest and keep their egos aside and make sure that Goa is freed away from the clutches of corruption it is the Trinambul Congress if you have the if you have the guts slam a public slam a defamation notice to me or the party I will take you to court and I will bring more evidence and I'll bring more documents and make them public and let the people see who walked that extra mile is it the Congress or is it the Trinambul Congress they have to understand they cannot mislead the public at large when Trinambul is in the political frame we will fight till the last drop of our blood but we will not let you fool the people as if you have any questions in front of your questions that have come and ask you so whole in the political plans and the public, why don't you ask the question and ask us first of all make the publication and your name shamsuriya go on what the life shamsuriya go on what the life doesn't you have to ask us onItal something in the Pongkundi I was asking a Hindi AuP deputy chairperson had gone to Christopher house you said national vice president फे पलयन बती है। हम हम यह दो आदेने। इडिदीड सकते हैं जो आदेंटाउ हुआ हम विचे ल रख to make sure that Trinopool is walking that extra mile or Trinopool का ego के लिए Trinopool Congress जानी रहा है ऐसा बात ना हो इसलिए हम गे और ऐसे बहुत सारे चीज़े हुआ है मैं इसलिए कहा रहा हूँ ना कि उनको अगर दिक्कत है तो उनको बोली एक notice base देगा, एक मामला करेगा एक case करेगा, we will bring more evidence in public domain, they are misleading the public at large and they are saying that they are sufficient enough to defeat the BJP, बहुत अच्छी बात है, हम तो चाहते हैं BJP को हडाया जाए, Congress कह रहा है कि Congress का भोल मार्टरी तरो मुला रहा है, ऐसी एकर बात हो थी हम तो पहले Punjab जाते, Congress को हडाना हो तो हम तो पहले है जहां पर BJP डूल करती है, हम आए गवाए जहां BJP डूल करती है, हम निखाना आए गए जहां पर इंडिया के Alliance रूल करती है, हम जिस जिस स्टेट में जाएंगे जहां पर BJP स्टेट को खतम किया है, लोगों का और दौने के लिए, कोपर्स को वीग करने के लिए इतनों बुलाई गए, ऐसी बात होती है, तो मैं पंचाम नहीं जाता, अगर ऐसी बात होती, तो मैं राजस्थान नहीं जाता तो यह सोचने वाली बात है, वो यह प्रोपागंडा फैलाने की कोशिश कर रहे है, तो पीपल और गोज़ा है, प्रोपोजल कहता हूं, वही पूछ रहा है, वही आपको कह रहा हूं, कि पहले साथ में आए, मैं आपको अगर घर में डिनर के लिए बुलाओंगा, तो आप मा मानेंगे, तभी मैं यह कहूंगा ना, कि चलिए आठ बजाई है, यह सारे आठ बजाई है, आप वेजटेरियन हैं, कि नॉन वेजटेरियन हैं, आप दाल खाएंगे, कि चावल खाएंगे, वो बात तो आगे होगा, when you are not agreeing to agreeing, when you are not interested to stitch an alliance, वो बात आगे कैसे बढ़ सकती है सब्सक्राइब, पहला सब्सक्राइब, पहला सवाल है कि आपने जो गोवा के बड़े लेडर लेई हैं, लुईजन फलेरो और अलेक्स रेजिनार, अलेक्स रेजिनार ने कॉंग्रेस से त्रणमिल में आगे, बाद में उन्होंने इस्तिफा दे दिया, जी, सो उसकी प्रियास किया अभी गोवा में, कॉन सा सवाल का जए है पहले दो एक दो, कि आप क्या चाते हो, कि प्रयास किया गोवा में पार्टी बनाए है और गोवा की हक नडाई की जाए, सब्सक्राइब कि आप दो स्वाह वाविक है कि दूस्टे पंटी के लोगी आएँ कि कोई कोई आपका परिटिकल एफिएशन के साथ किसी ना किसी पार्टी के साथ जुड़े हुए है तो इसमें बहुत लोग हमारे साथ आए जुड़े आप कौन रहना चाहते हैं जैसे मैंने पहले कहा कि we have to keep our interest aside and keep the public's interest and treat them as priority we have to understand कि लोगों के जो मुद्दे है उसके लिए हम लड़ाई कर रहा अपने लड़ाई नहीं कर रहें अब किसी को अगर लगता है कि यहां रहूंगा तो मेरा नुक्सान है भले ही पाटी जित जाए नुक्सान मेरा है और मेरा जो वेस्टर इंटरेस्ट है उसमें होगा वो जाना चाहे जा सकते है उसमें क्या परत परता है दरवाजार त्रिनमूल का खुला हुआ है जो गोजा के हक के लिए लड़ना चाहते है वो त्रिनमूल में रहे और जो अपने हक के लिए लड़ना चाहते है वो जाए और जो अपने हक के लिए लड़ना चाहते है वो जाए वो देसे अफ्टोब यू इस अफ्टोबादयू। उट्चोब लिए और इकर्फटोब एल तयू यू यू इसवी घाठोल से यू जाठूब गूए ज्न करूप पूर था कि लाय जू प्टोब अ पर गुछ्टोब न।, इस थे अप नूझार।क इज इस वी हुए्ट जबना रखे शवलों को भी कि लगजोगान के दोग झाकेश, विह डिए जे पुबीक से कि लैज जब कोस्य हो, जा इर चिवडाट के जिके जब ट्रॉच के लिए, फिक नगी करसे Haloon पिर उन्ही एक हैं। what is your offer? I can not see any hypothetical question. First if you don't agree, what is your offer? Ma'am, I can not name a kid who has not born. I still keep the name as your child. and if this alliance doesn't take shape will TMC and MGP still be in a position to win? Of course we are here to win! Do you think we are fighting the election to lose? we are here to win. I am telling you and putting this on record again. Trinambul is fighting it all out and Trinambul is the only party fighting the BJP on ground. And we are here to usher in a new dawn and win the state lock stock in barrel for the people of Doha. Sir, मेरे सेकेंड सावल कर जवाब नहीं मिया, लुईसिंग तुलेयरु को? अन विघेंड़में था है, उन नहीं मिलें कि अšके, कुभिया साथ हें छ मिला कि यारेती था है। धुकमेविम कि देवादे का horrific tragicẩy सोल राता है। And general man the king was first one to come and take PHP from Mananta보다, and who has he been pitched against? He is fighting against the betraying chief in Goa Politics, Mr. Vijay Saante Sai. I tell this again, betrayer-in-chief, let him slam a legal notice to me. As the English saying goes, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. So the people of Goa has to understand that this traitor needs to be defeated and ousted. And what better way than having senior leaders like Mr. Fellerio coming and leading the charge and leading the battle from forefront. Sir, why are you calling him betrayer-in-chief? Because he has betrayed the people's mandate, you have seen. Everyone knows. Sir, on the coast of the media, local news is the brand. Your alliance with MGP, what do you want to do with seed sharing and how much of the seed sharing is done? Seed sharing is about 31-9, not enough. की नगनों सी Entscheid'S कि अच्छा Video Spitzer मिलेगा को ब्राणार विस्पिन करेलिए कर में संखर टरीग का कर द스타 खेगा, मिलों में संखर लुिर हो शेंका, मन्स 12 लिवाई है कर दो अभिजेपी की 34 कंडिडेट की लिस्ट गोशित हुई है जिसमें उत्पल पर्रीकर को अभी तक जगा नहीं मिलिये उनको कन्विंस करने की कोशित है अभिजेश जारी है दो अल्टर्नेटिव उनके पास रखे गए लेकिन उनका कहना है कि वो पंजी से ही चुना उलडेंगे तो अगर वो पार्टी छोड़ते है तो तुरुनुम्न में उनका यह तो उनका इंटरनल डिस्ट्यूट है मैं तो मेरा कहना यह तिक पनी करना इसमे का इंपॉर्टेंस है वो कहां तक है वो सबको पता है और अट इस नॉट रिस्ट्रिक्टिद विदिन बाउंटरी जार्स्टिक्स अग्वा परिकर साहब इस नोन तो एवरी इंडियन अब वो नहीं रहे तो वही और किसको पीच किया आप देख लीजे मतलब ऐसे ऐसे लो डर कर और है है तो गुँआ रस्ता इतना खढ़क्यों है है त ró Jamshork transparent क्यों है तूरिजन स्टर में बदला क्यों नहीं आया अ माइनिंग में इता करफ्शन क्यों क्यों है अनिम्पुईमेंट लेटत यतना जादा क्यों है ये सब सवा उंग इस अभिशेक जी एक सीधा सवाल है, अगर उत्पल पर विकर इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हैं, तो तुरुणमूल उनके सामने काइंडिडेट देगी क्या? तो बात का बात है, वो हाइपोथेसस क्वेस्चिन हो गया, वो देखी जाएगी, अगर उस तरीके सा अगर उनको लगता है कि वो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ना चाहता है, बिकरस मैं अकेला तो ठीक नहीं कर सकता हूँ, तो पाटी, वो एक लोकतांत्रिक दल है, दस पर हो गहाँ है, कि बीकरसा प्रान को लुए इस हो पताना बात्रिके तो न वो मैं चाहते है कि आहाँ हो भी कि अजाए प्रेसा गुए्ड नान ए जालोल्डेकिमिर को वाठीछ को 10 है उनी बनी प्रफान पातीज है जाल रख काहष्ब अष्ट को वेड़ सपस्टouch उकोगला 25ड है? इस्ट आड वीज इस्ट नविए जाड डिल टीज कर देएिव इंग ड्लीक लग जूर्एंग जब शेडियो हैं नीज नवीट अडियो खिंग विट आर देटीज कर देटरी इन चीफ विट अवीट न रिप्र नवटन अडए खिडिए्व तेन विट हैं बड़ा मिट्स ए व्योर औरीटेस भöll हम इस प्वियम कि भीपटूर शीतकारीईग, जिज़ की फजोसिते भी जीम भीप्रहुपोर pro अरेधे फेले टेखने के फिद्षै टून कृणी प्रीदाल, वीजिड ऑलाुटब युवाहुडिकारेध pagar दी इंस प्रत्सितुतिश। कि शीज़ से अच्वेट पार शीज़ा है? कि शीज़ जीज़ाने कर सब्सक्राइब देखें प्रोट्वाटब्ल पर नाधने भीक्वार्ट वास्ताब। NCP was supposed to revert, they didn't revert, but it goes to say what is the relation between NCP, Shiv Sena and Congress. They are running Mahavika Zargari in Maharashtra and their own ally partners are going against them in Goa, which is adjacent to Maharashtra. They are not convinced of the people of their alliance. They are saying that they are voting here. They are voting here. They are voting for people of Goa. They are voting for people of Goa. Electoral defeats and electoral victory doesn't matter for Trinomul. We are here for the long term. We are here for the people of Goa. Come what may, we will fight till the last drop of our blood for the people of Goa. Devendra Patanwish has another tip. TMC is like a migrant bird. Yes. TMC is like a migrant bird. They will come without working. Migrant bird means that if they think that any party will become migrant, that means that the people of Goa is going to divide and rule. Bengal has said no to divisive politics. Goa will also say no to divisive politics. This hate propaganda of BJP is not going to work anymore. Aap batao, Bengal, Trinomul is the only party which has delivered the most crushing defeat to BJP in recent times. And Congress is saying that BJP is helping to help. But then talk about it. Congress and BJP are in Trinomul in Trinomul. Trinomul is the only part that Trinomul is the only part of the BJP to help. And Congress is the only part of BJP to help. And the Congress is the only part of the BJP to help. And the people of BJP are saying that we are going to go to the Congress to help and help. And that will help. So what will happen? Will you declare a CM phase before election? No. Because we believe in democracy and that should be left to the prerogative of people and the people of Goa to decide. As I said, how can we name a kid before he is born? So we will not let people of Goa choose the MLA's and then in a democratic and transparent way the CM will be elected. Sir, you are still open for alliance to defeat BJP? Sir, we are open for anything, for the sake of people of Goa. Let me put this on the account. We have no ego. Humara koi ego nahi hai. Agar kisi ko lagta hai Trinomul ka ego hai, mein National General Secretary hoon paati ka. Mein kya ra hou, we are ready to walk that extra mile. Agar Goa ki loho ki bhalai hota hai, ap jahaan hume jane ke lihi kahe chaayenge. Agar Desh ki raajneeti mein sudhaar lana chaayenge, ap joh hume karne ke lihi bolenge, am kare. With Congress also? With Congress also? Humara koi ego nahi hai. With Congress also? You have to read between the lines. Okay, good way, barber das. So what about arm arm armi party? Are you ready for..? Mein hai sab ptalikil pouty ka haa da? Stop political party me wo aso bhi however. Will it be, will it be with Congress also? Congrez also? यूमधा प्रहुच्वित अज़ने कार्ट करें भुलेचें को है जी जो समस्थास्वा सब्सक्राइब करें दिए जोसे ट्रॉट पुलेचल तर्फ कर दो डर्न के बलचितों टॉड़ें तो जी जो सांट बांगेन को तॉड़ों तष्रों के अद्री यू अधर यूसान है और उनी जो दिए आमार बिरुद ते गथा बोले, इक प्रूज ते इस नो हाई कमांड कुछर इन तृलमूल, लाइक काउरेश, तो आमार देटर न भालोई, गवर्णतां तो थागले तो मानुस लग पथा बोले, तो को लाइट मैंने जी जी बोले था क्या आमार नेक्त्र सेर्फ टेस्टे रूपोर जोर दियेश, एक ता साइन्टिफिक काड़न रोएचे, साइन्टिफिक काड़न की आट्टी PCR जभणामी कोड़ाई, आमी शोकाले कोड़ाले, आस्ते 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 आमार काचे रिपोर्ट राथ होई गया, तो आम जोदी शोकाल एक टेस्ट क सेर्फ टेस्टे रूपोर बेशी जोड़ दूँ, सेर्फ टेस्टे आपनी रेजल्टा दोश मिन तेर मुद्दे पाल, आमना सेर्फ टेस्ट मीजे ना पहुंच आए थो, आमी ए निजे MPE शेबेगी चुकी नेची, MLA लेडा कीनेचे, ब्लोग सोभापुती नेची नेच जननी के पहुंच लेडार टेस्ट होए छी लोग, शेकर ने आइंटीजेन और आटीबीसी आड मीले प्लाई कुरी हज़ब टेस्ट होए छी आठ सेर्फ टेस्टिंग कीटे आमना टेस्ट कोड़े छी लाँ प्लाई तेस्ट होए छी लोग, स्वब टेस्ट कीट दोरून शेटा सरकाले काहें तुथ्ट जाचे लेडार टेस्ट होए अटीजेए अपने राइट रिजिशें दुझोर टेस्ट होए छे लोग, अधने मोगस करें गेता, अधनी कीबोल गानेश? कोड़ा होची, कोटर भावे दोवन कड़ा होची, अधनी मोनेकोडी शोर्टार शोटीक पदोखेत में छी जोदी केऊ निजे के भावे एवां दोलेड उर्धे उठे, निजे शाट्तों चोडिताप्तों कोरते दोलके कालीमा लिवतों कोड़े, कोटर रावस्त तार्वि जोब आज़ा निजे पडिक आज कोच्छे, आस्ते आस्ते होची, आपना देगेशन सेध पोजिटिवीटी अधने कूमेची, अधने वी आन्रिश सपरसन ची भी शुटाटे कुणी परसन दे मेंचा, और न्रिश सपरसन कालकेमों देंचे, डामों चारवाड़े, सोड़ी आप लोग को कुछ और यहीं ट्रांसलेशन करें तो यहां पर मैंने कोविट टेस्टिंग बढ़ाए थी तो यह पूछे कि यहां पर जो टेस्टिंग मैंने बढ़ाया है उसमें 60% टेस्ट हम लोग सेल टेस्ट किया है और सेर्फ टेस्ट का रिफ्लेक्शन नहीं होता है और जो पॉजिटिवीटी रिट बेंगॉल में था भूट इस जोड़ी और ग्राजवली गोईंडाओं मेरा कॉंस्टिवेंसी में दस दिन फंदर दिन पहले पॉजिटिवीटी रिट सा 24 परसेंट वो एक परसेंट पे आक कि कल रुका में आपके कड़िवीटी कि इस नुदी दीघंगे एक दूटिवीटी आप सर देख जयाया है